हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल JOHAAN BOX में। आज हम आपको खाटू श्याम जी के बारे में कुछ रोमांचक तथ्य बताने वाले हैं। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों, इस वीडियो के बाद में आप भी खाटू श्याम जी के भक्त बन जाओगे, ये मेरा वादा है दोस्तों। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। दोस्तों, खाटू श्याम जी में दिन पे दिन इतनी भीड़ होती जा रही है कि क्या बताऊं दोस्तों। आप आओगे आपको भी लगेगा कि भीड़ मतलब काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा इतनी भीड़ क्यों बढ़ रही है? दोस्तों, कभी भी देख लेना, आप अगर बाबा से कुछ भी मन से, श्रद्धा भाव से कुछ भी, अगर आप सब चीज़ों में हार गए हो तो दोस्तों मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ, आप बाबा से कुछ भी मांग लो, आपको बाबा ज़रूर देगा वो चीज़। दोस्तों, मैं इसे लिख के ले लो आप, आप जहाँ हार जाओगे बाबा आपको वो चीज़ ज़रूर देगा दोस्तों। आप आजमा के देख लेना एक बार मेरे कहने पे दोस्तों। मैंने स्वयं ने ये चीज़ नोटिस की है दोस्तों। मैंने भी कई बार मैं हार गया था तो मैंने केवल उन भगवान का, मैंने बाबा का नाम लिया और मेरा काम दोस्तों यकीन नहीं होगा आपको, इतनी जल्दी हुआ कि मैं सोच भी नहीं सकता दोस्तों। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप एक बार बाबा के दरबार में आके ये चीज़ आजमाओगे। दोस्तों, ये झूठ नहीं है, सच है। एक बार आप बाबा के दरबार में आइए और बाबा से कुछ भी मांगिए और आपको बाबा वो चीज़ ज़रूर देगा। दोस्तों, खाटू श्याम जी में लोग दर्शन के लिए नहीं आते हैं, लोग अपनी मन्नत पूरी होने के बाद में बाबा के दरबार में आते हैं और बाबा उन्हें कभी भी खाली हाथ वापस नहीं जाने देते। आप ज़रूर एक बार खाटू श्याम जी विजिट करना। ये खाटू श्याम जी सीकर ज़िले के राजस्थान राज्य में पड़ता है। आप एक बार ज़रूर आइए और बाबा के दरबार में मत्था टेकिए सच्चे मन से। दोस्तों, मैं वादा करता हूँ आपकी इच्छा ज़रूर पूरी होगी।
दोस्तों, मैंने बाबा के दरबार में बहुत से लोगों को ये कहते हुए सुना है कि उनकी इच्छा पूरी हो गई और बाबा का बुलावा आया है, इसलिए लोग बाबा के दरबार में मत्था टेकने के लिए आते हैं। आपको यकीन नहीं होगा दोस्तों, खाटू श्याम जी में एक लड़की है जो कि रिंग से दो बार चल के पद यात्रा करती है। सोचिए दोस्तों, दो बार, टोटल कितना हुआ? सोलह किलोमीटर और सोलह किलोमीटर, टोटल थर्टी टू किलोमीटर रोज आना दोस्तों बहुत बड़ी बात है। उसको आठ साल हो गई आज ये चीज़ करते हुए। दोस्तों, मैं आपको कुछ एक अलग चीज़ और बताने वाला हूँ। आपने मोरछड़ी के बारे में ज़रूर सुना होगा। दोस्तों, मोरपंख का भी अपना एक अलग महत्व है। मोरपंख बाबा के दरबार में क्यों चढ़ाई जाती है और इसे लोग क्यों घर पे लेके जाते हैं, मैं आपको इसका सीक्रेट रीज़न बताने वाला हूं दोस्तों। दोस्तों, ये आपको कहीं पे भी सुनने को नहीं मिलेगा। दोस्तों, मोरछड़ी लेके बाबा के दरबार में लोग इसलिए लेके जाते हैं, अपनी मोरछड़ी को बाबा के दरबार में स्पर्श करके लोग उसको घर पे लेके जाते हैं। जब लोगों की मन्नत पूरी हो जाती है, यानी कि उनकी इच्छा पूरी हो जाती है, तो लोग उसी मोरछड़ी को मन्नत पूरी होने के बाद में बाबा के दरबार में उसे चढ़ाने के लिए वापस लाते हैं। दोस्तों, यही रीज़न है इस मोरछड़ी का। आई होप आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना।